जय माँ काली। हम तांत्रिक दुर्वासा जुड़ जाएं सभी साधक। आशा करते हैं सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। मारण हांडी के ऊपर आज बात करेंगे। देखो, हांडी जब भी चलाई जाती है तो तभी चलाई जाती है जब सामने वाले शत्रु को उसी दिन ही समाप्त करना हो। यानी हांडी जब उड़ती है तो दो तीन तरह की हांडियां हैं जो तांत्रिक उड़ाते हैं, जो हमने देखे हैं ज़्यादातर जो उड़ाते हैं। जो आम आपने तांत्रिक देखे होंगे वो हांडी उड़ाते हैं और बहुत सारे लोगों ने देखी भी होगी हांडी उड़ती, उड़ाते हुए तो नहीं, उड़ती हुई देखी होगी, क्योंकि जो उड़ाता है वो काफ़ी गुपचुप तरीके से उड़ाता है, सबके सामने नहीं उड़ाता है। तो जब भी ये उड़ाई जाती है तो एक होती है कि उसी दिन ही समाप्त कर देती है, जो कि हम जैसे जो बड़े तांत्रिक हैं वह छोड़ते हैं। एक होते हैं आम साधारण तांत्रिक, ये हांडी में पूर्ण तरीके से जो है बल नहीं भर पाते, उसमें भी मृत्यु होती है सामने वाले की, लेकिन तीन चार दिन या सात आठ दिन भी कई बार लग जाते हैं अगर बहुत हांडी बहुत ज़्यादा कमज़ोर है तो। लेकिन कई बार क्या होता है कि हांडी जो है, जो बहुत ही कम जानकार हैं, हांडी रास्ते में ही फट जाती है। तो उनकी हम बात नहीं करेंगे क्योंकि वो हांडी के पूरे जानकार नहीं होते हैं, हांडी किस तरीके से उड़ाई जाती है। तो जो सबसे मेन हांडी होती है कि जब उड़ाई जाती है तो उसी रात ही वो जो शत्रु है या सामने वाला है जिसके ऊपर भेजी गई है, उसके घर के ऊपर जाके बहुत ही ज़ोर से फटती है। जैसे ही वो फटती है तुरंत शक्ति जो है उसकी ओर बढ़ के उसकी जान ले लेती है। उसमें जो ज़्यादातर होता है कि हृदय गति रुक जाती है, नाक या मुंह से जो है खून निकल आता है। वैसे जो है बिस्तर पर ही मारा जाता है। बहुत ही कम चांस होते हैं ऐसी हांडी से बच पाना, क्योंकि ये दूसरे जो घर के बाकी सदस्य हैं उनको पता भी नहीं चलने देगी कि हांडी का प्रयोग हो चुका है।
दिखाई देगा तो सिर्फ उस व्यक्ति के मुंह से ब्लड या नाक से ब्लड, या तो वो ज़मीन पे गिरा मिलेगा तड़फता, क्योंकि जब हांडी का प्रयोग होता है तो एकदम से जब जान निकलती है तो व्यक्ति तड़फ के ही मरता है उसी समय, यानी कि वो पहले बचने की कोशिश करता है। और जब हांडी चलाई जाती है तो ये शक्ति उस व्यक्ति को दिखाई भी दे जाती है, तो पहले अगर कोई देख ले तो भयभीत भी होकर अगर भाग भी भागने की कोशिश भी करेगा तो ज़्यादा दूर तक नहीं भाग पाएगा, क्योंकि वो आसपास में ही उसी स्थान पे ही घेर लेती है। तो उसको पूरा दिखाई पड़ेगा कि मुझे कोई मारने के लिए आ गया, लेकिन इतना वो उसके पास समय नहीं हो, होगा कि वो बता पाए कि उसके साथ क्या हो रहा है। तो लगभग ये है उसके जहाँ पर वो सो रहा होता है वहीं ख़त्म कर देती है। दूसरे प्रकार की हांडियाँ ये होती हैं कि तीन, दो या तीन दिन मुश्किल से मुश्किल तीन दिन पार कर गया तो कर ही नहीं सकता, जो आम जो है तांत्रिक हांडी उड़ाते हैं। तो ये होती है मेन दो तरह की हांडी, दो तीन तरह की होती है। तीसरी यही होती है, वो एक छोटी शक्ति को बिठाते हैं, फिर उसके साथ में छोटी शक्ति बिठाते हैं, उसमें वो कम से कम पाँच छः दिन लेती है हांडी। ख़त्म उसी समय जो है कार्य उसी समय शुरू हो जाता है बीमार, लेकिन वो बंदा हॉस्पिटल में जाके मरेगा, इस तरीके से होता है। तो उसको हम हांडी प्रयोग नहीं मानते, हम तो जो पहले दो हैं उस उसी को ही हांडी प्रयोग मानते हैं, क्योंकि दो तीन दिन कोई ज़्यादा नहीं होते हैं। तो जो है दो ही मेन प्रकार की हांडियाँ होती हैं, ठीक है। हांडी जो है इसका खर्चा भी काफ़ी लगता है उड़ाने में, और हर तांत्रिक उसको उठा उड़ा भी नहीं सकता है, क्योंकि इसके लिए जो है जानकारी चाहिए, क्योंकि कुछ चीज़ें इसमें ध्यान से करने वाली होती हैं। हांडी उड़ाते समय अगर तांत्रिक से गलती हो जाए तो तांत्रिक बहुत ही बुरी तरीके से क्षतिग्रस्त हो जाएगा। इस बात का ध्यान रख के ही बहुत ही सावधानी पूर्वक हांडी को उड़ाया जाता है। गुरु जब शिष्य को हांडी उड़ाना सिखाता है तो पहले उसको उसके सामने कई बार हांडी प्रयोग करता है। हांडी प्रयोग किसी पेड़ पे, पेड़ आदि पे, या किसी अगर कोई वो तांत्रिक काफ़ी तामसिक है तो वो जानवर बांध करके उसके ऊपर हांडी चलाएगा, ताकि शिष्य उसका सीख सके और अच्छे से इस चीज़ को ग्रहण कर सके।
क्योंकि उसमें होता क्या था कि बकरा वगैरह कई बार बांध देते थे, ये हमने भी देखा है कई बार। तो बकरे के ऊपर हांडी प्रयोग करते हैं। बकरा यानी कि काफ़ी दूर बंधा होता है, यहाँ से मान लो कि अगर एक जगह से प्रयोग हो रहा है तो वो तीन चार किलोमीटर दूर बकरा है। तो जगह के हिसाब से उस, उसके ऊपर प्रयोग किया जाता है, क्योंकि उसके गले में कुछ चीज़ अभिमंत्रित करके डाली जाती है बकरे के गले में, फिर जो है प्रयोग किया जाता है, फिर वो बकरा जो है वहीं गिर, गिर, गिरा हुआ मिलता है उसी समय। तो इसमें सिखाए इसीलिए भी जाता था क्योंकि तांत्रिक क्या जब वृद्ध अवस्था में पहुंचते थे, बूढ़े हो जाते थे, तो तांत्रिकों के तांत्रिक दुश्मन भी रहा करते थे। खैर आज तो अगर कोई तांत्रिक है तो इतना ही बहुत बड़ी बात है, दुश्मन होना तो बहुत दूर की बात है, क्योंकि आजकल जो है ना असली तांत्रिक जो है ना बहुत कम रह गए हैं। तो उसकी भी बहुत सारी वजहें हैं, थोड़ा ज़माना बदल गया है, थोड़ा विश्वास लोगों को उठने लग गया है एक दूसरे के ऊपर, शायद इसलिए जो है विद्या आगे नहीं बढ़ पाई इन कारणों की वजह से। तो जब वृद्ध हो जाते थे तो दुश्मन भी होते थे तांत्रिकों के, उनको पता होता था कि हम अगर उठ बैठ नहीं पाएंगे, क्रिया नहीं कर पाएंगे तो हमको दूसरा तांत्रिक मार देगा। मारने के बाद उसकी सभी शक्तियों को पाने के लिए दूसरा तांत्रिक जो है कभी भी हमला कर सकता है वृद्ध अवस्था में। इसीलिए वो अपने शिष्यों को, साथ में रहने वालों को ये विद्या सिखाता था ताकि कल को अगर प्रयोग हो पाए तो उसके शिष्य जो है उसको संभाल पाए। तो इस तरीके से होता था। लेकिन जो कीमती चीज़ें होती थी ना तांत्रिक के पास, वो तभी देता था जब उसका आखिरी समय होता था। तांत्रिक तभी जो है अपनी सारी चीज़ें अपने शिष्यों को सामने रखता था। आखिरी आखिरी जो चीज़ रखी होती थी बहुत कीमती, कोई साधना हो सकती है, कोई शक्ति हो सकती है, वो आखिरी समय में ही देके जाता था। इसलिए आखिरी आखिरी जो पल होता था ना तांत्रिक की मृत्यु का, तो वो बहुत ख़ास होता था, क्योंकि उस समय बहुत आशा होती है किसी भी शिष्य को कि कुछ ना कुछ मिलेगा, मेरा गुरु दे के जाएगा, क्योंकि बहुत लंबी सेवा भी की होती है उसने। तो इसमें कोई गलत बात नहीं है कि कोई लालच वाली बात नहीं है, क्योंकि इसमें ग्रहण वाली बात है, विद्या को प्रेम प्यार वाली बात है। तो इस तरीके से आखिरी समय में भी बहुत सारी अच्छी चीज़ें मिलती थी। और आजकल तो मारण प्रयोग में काफ़ी लोग उत्सुक हैं।
क्योंकि आपको एक बहुत बड़ा कारण बताएं कि आजकल लोग मारण प्रयोग क्यों करवाना चाहते हैं एक दूसरे के ऊपर। क्योंकि एक तो पहले राजाओं महाराजाओं का समय हुआ करता था, यंग युद्ध होते थे, हजारों सैनिक मारे जाते थे। आज तो एक व्यक्ति मर जाए तो पता नहीं कितनी खबरें चलनी शुरू हो जाती हैं, पता नहीं कितने कितना वहाँ पर इकट्ठ हो जाता है कि भाई कोई मर गया है यहाँ पे, यहाँ पर किसी का कत्लेआम हो गया है, किसी का कत्ल कर दिया गया है, कत्ले वारदात हो गई है। लेकिन पहले आप देखो कि हाथों से ही, भालों से, तलवारों से ही हजारों की लाशें बिछ जाती थीं कुछ ही समय के अंदर अंदर, जो कि हमने शक्तियों के माध्यम से ये चीज़ें देखी भी हैं कि कैसे युद्ध, सारे दृश्य ये शक्तियाँ आपको पुराने दिखा सकती हैं अगर आप कोई अच्छी शक्ति से एक अच्छा संपर्क साध लो उसको सिद्ध करके। तो बहुत ही कम समय के अंदर पता नहीं कितनी ही लाशें बिछ जाती थी धरती के ऊपर। वो क्रोध जो था शायद दूसरे को ख़त्म करके ही शांत होता था, लेकिन आज के समय में क्या हो गया है, एक बंधन पैदा हो गए हैं, पारिवारिक चीज़ें हो गई हैं, परिवार में जिम्मेदारियां बढ़ गई हैं। दूसरा, आप अगर किसी को हाथ भी उठाते हैं, किसी को मारते हैं, तो आपके ऊपर आपको भी भली भांति पता है कि आप बहुत सारे कोर्ट केस कचहरी के चक्कर में आ जाते हैं, तो उसमें भी आपकी ज़िंदगी जो है लगभग ख़त्म होने वाली ही हो जाती है, बर्बाद ही समझो, क्योंकि वो चक्कर कोर्ट कचहरी के आपको सज़ा भी हो सकती है। लेकिन पहले ऐसा नहीं होता था। पहले अगर किसी को कोई मार भी देता था तो बहुत कम कोई जायका इसका लेता था, कि बहुत कम देखता था कि किसने किसको मार दिया, क्योंकि तब इतनी कत्लेआम हुआ करती थी। पहले के समय कोई डाकू मिल गया रास्ते में, वो आपको ख़त्म करके आपका सब कुछ लूट लेगा, या डाकू किसी गांव में घुस जाते थे तो वहाँ पर भी कुछ लोगों को मार के वो बहुत सारी चीज़ें ले जाते थे। इस तरीके से होता था। आज जो है क्रोध अंदर दबा हुआ है, इसीलिए मारण प्रयोग तंत्र की ओर लोग भागते हैं। सिर्फ एक ही रास्ता बचा है आज के दिन में, वह है तंत्र। अगर किसी को मारना है बिना कोर्ट कचहरी के चक्कर खाए, सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे, अगर ये काम करना है तो उसके लिए तंत्र ही एक रास्ता बचा है। इसलिए आज तंत्र के इतने बड़े बड़े प्रयोग होते हैं एक दूसरे के ऊपर, इसलिए मारण प्रयोग की के पीछे भागते हैं लोग। तो ये चीज़ें हैं, इसका ये कारण है। बाकी करते हैं किसी अन्य विषय के ऊपर चर्चा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ काली सभी को।